हेलो फ्रेंड, तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि हम लोग जो दीवार पर या फिर डोर पर लापी लगाते हैं वो लापी को कैसे बनाते हैं। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आपको सबसे पहले कौन सा मटेरियल चाहिए, चार मटेरियल आपको चाहिए। ये हमारी whiting chalk powder है, ये आपको चाहिए। इसका मटेरियल आप देख सकते हो इस प्रकार का है। दूसरे नंबर पर आपको varnish चाहिए, आप कोई भी कंपनी का ले सकते हो, बस क्लियर varnish होना चाहिए। आप एशियन, आईसीआई, डुलक्स कोई भी कंपनी का ले सकते हो, जो भी आपके यहाँ पे उपलब्ध है। और तीसरे नंबर पे चाहिए आपको oil paint, यानी कि एनिमल पेंट, वो आपको वाइट कलर का चाहिए। दूसरे कोई कलर में आपको नहीं लेना है क्योंकि हमारे लापी का कलर उस प्रकार से हो जाएगा। तो चलो इसको बनाते हैं। तो सबसे पहले आपको एक बाल्टी में थोड़ा पानी ऐड कर लेना है। मुझे पाँच के जी बनानी थी तो मैंने इस प्रकार से ही पानी ऐड किया। आपको अगर बीस के जी बनानी है तो आप बीस के जी भी एक साथ बना सकते हो दोस्तों। तो पानी में आपको पहले एक साथ ही पूरी मिट्टी नहीं डालनी है, थोड़ी थोड़ी कर कर पानी में आपको मिट्टी डालनी है ताकि हमारी अच्छे से लापी बने। तो दोस्तों इसको आप लोग कहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, आपकी दीवार पर अगर आपने प्राइमर लगाया है, जैसे कि आपकी चूने की दीवार है, चूने की दीवार पर आपने प्राइमर लगाया, फिर प्राइमर करने के बाद आप लापी कर सकते हो, लापी करने के बाद आप उस पर कलर कर सकते हो। या तो फिर अगर आपने पुट्टी लगाई है तो पुट्टी के ऊपर आप प्राइमर कर सकते हो, प्राइमर करने के बाद इसको लगा सकते हो ताकि हमारी फिनिशिंग जो है वो एकदम स्मूथ हो जाए, आपकी दीवार की फिनिशिंग है एकदम स्मूथ हो जानी चाहिए। और आप अपने डोर पर लगा सकते हो, डोर दरवाजे की फिनिशिंग आपको करनी है अगर जो ख़राब है तो उसमें भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। हो सके तो बाहर की दीवार पर इसको मत लगाए क्योंकि ये पानी की वजह से छोड़ देती है दोस्तों। आप इंटीरियर ही इसको लगाए तो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो अभी हमने पूरा इसको पानी में ऐड कर दिया। अब हम इसको, इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप लोग देख सकते हो आपको water में इसको अच्छी तरह से मिक्स करनी है। दोस्तों मेरा नाम है Soyab Bloch और आप देख रहे हैं Soyab colours ideas. अगर दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगे तो please like share and subscribe मेरे चैनल को ज़रूर से कर दीजिए। इसके बाद हम लोग इस पर क्या ऐड करेंगे, हमने जो आपको मैंने varnish और oil paint दिखाया था उसको ऐड करेंगे। वो दोनों को आपको एक साथ ऐड नहीं करना है, दोनों को अलग अलग ऐड करना है। मैं आपको बता रहा हूँ कैसे ऐड करना है। सबसे पहले हम लोग oil paint लेंगे जो हमारे पास वाइट कलर का है। आप वाइट ही कलर का लो, दूसरे कलर में लोगे तो आपकी लापी भी वैसे कलर की बन जाएगी। तो पाँच के जी में मैंने तीन सौ एम एल तक इसको मिक्स किया है। आप अगर बीस के जी बना रहे हो तो बीस के जी में आप एक लीटर तक इसको ऐड कर सकते हो, और दस दस के जी आप लोग बना रहे हो तो उसको पाँच सौ एम एल तक ऐड कर सकते हो दोस्तों। अगर ज़्यादा भी ऐड करोगे तो भी कोई बात नहीं, लापी थोड़ी हार्ड हो जाएगी, अच्छी बन जाएगी। अगर आपको बहुत हार्ड नहीं बनानी है तो आप इसी प्रकार से इसको करो। और varnish आपको जब तक नहीं डालना है जब तक कि हमने जो oil paint डाला था वाइट कलर का उसको एकदम से मिक्स नहीं हो जाए। उसको एकदम से आपको mixing करना है। आप लोग देख रहे हो कि मैंने कैसे मिक्स कर रहा हूँ। जैसे ही हमारा पूरा मिक्स हो जाए इसके बाद हम लोग इस पर varnish ऐड करेंगे और उसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे।
फाइनली देख सकते हो आप लोग कि हमारा oil paint मिक्स हो चुका है। अब हम लोग varnish ऐड करेंगे। तो दोस्तों varnish भी आप लोग को कितना ऐड करना है, मैंने पाँच के जी लिया था इसलिए मैं same to same oil paint की तरह इसको भी तीन सौ एम एल तक ऐड करूँगा। अगर आप बीस के जी है आपके पास तो आप एक लीटर कर सकते हो और दस के जी है आपके पास तो आप पाँच सौ एम एल तक ऐड कर सकते हो। आप लोग देख सकते हो बिल्कुल हमारा लापी का कलर चेंज हो चुका है, एकदम अच्छे से स्मूथ बन चुकी है। और इसके लगाने के बाद आपकी दीवार भी एकदम स्मूथ और फिनिशिंग वाली बन जाएगी दोस्तों। अगर आप लोगों को कुछ भी पूछना है, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई हंड्रेड परसेंट दूंगा दोस्तों। तो आप लोग देख सकते हो मैंने इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर दिया। आपको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है, इसके बाद ही आपको इसको दीवार पर लगाना है। और दोस्तों इसको आप दो तीन महीने तक रख सकते हो। आपकी लापी का काम खलास हो जाए तो आप इसमें पानी ऐड कर कर ऊपर से रख सकते हो, जब काम हुए तब इसका वापस इसको यूज़ कर सकते हो। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिए।